नमस्कार दोस्तों, मैं ब्रजेश, मेरे यूट्यूब चैनल विद्यादान पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम 18 November के पहले शिफ्ट के ssc gd के सवालों को करेंगे। तो शुरू करते हैं पहले सवाल से। अयोध्या किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर था उत्तर प्रदेश। अगला सवाल पूछा गया था, सबसे स्वच्छ केंद्र शासित प्रदेश किसे चुना गया था? तो इसका सही आंसर था नई दिल्ली। अगला प्रश्न पूछा गया था, रियो ओलंपिक 2000 में, सॉरी, रियो ओलंपिक में सबसे कम उम्र की महिला तैराक कौन थी? तो इसका सही आंसर था गौरिका सिंह, जो कि नेपाल से थी, तेरह साल की उम्र की थी। अगला सवाल हिंदी से पूछा गया, हिंदी के सवाल आप कमेंट में लिखेंगे, बिल्कुल आसान से सवाल पूछे जा रहे हैं। खोदा पहाड़ निकली चुहिया मुहावरे का अर्थ क्या है? ये सवाल पूछा गया था। अगला सवाल पूछा गया है, 2020 में जसप्रीत बुमराह को कौन सा पुरस्कार दिया गया था? तो इसका सही आंसर था पॉली उमरीगर पुरस्कार। अगला सवाल पूछा गया था कि सिपाही विद्रोह के दौरान गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका सही आंसर था लॉर्ड कैनिंग। अगला सवाल पूछा गया था कि कागज का आविष्कार सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? तो सही आंसर था चीन में। अगला सवाल पूछा गया था, केलकर समिति का संबंध किससे है? तो केलकर समिति का संबंध है कर सुधार से। अगला पूछा गया था कि सरयू नदी किस राज्य से बहती है? तो इसमें मैं बता देता हूँ कौन-कौन से राज्य में बहती है, उसे आप चुन पाते, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और बिहार। अगला सवाल हिंदी से पूछा गया था, आलोक का पर्यायवाची बताइए। अगला सवाल हिंदी में मुहावरे से पूछा गया कि हाथ मलना मुहावरे का क्या अर्थ है। अगला सवाल पूछा गया था, इंसुलिन का स्राव कहाँ से होता है? तो इंसुलिन का स्राव होता है अग्न्याशय से। अगला समानार्थी शब्द पूछा गया था, मोल का समानार्थी शब्द क्या होता है? मोल, मोल का अर्थ होता है कीमत। अगला सवाल पूछा गया था, कपास उत्पादन में दुनिया में पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो इसका सही आंसर था चीन। अगला सवाल पूछा गया था, समानता का अधिकार, समानता के अधिकार का वर्णन किन अनुच्छेदों में किया गया है? तो इसका सही आंसर है अनुच्छेद 18 से 14 से 18 तक। अगला सवाल पूछा गया था, चालीसवां यूनेस्को धरोहर किसे घोषित किया गया है? चालीसवां, चालीसवां यूनेस्को, तो चालीसवां यूनेस्को धरोहर घोषित किया गया था धौलावीरा को। अगला प्रश्न पूछा गया था, 2019 का ना, साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे मिला है? तो इसका सही आंसर था नासिरा शर्मा को उनकी रचना कागज़ की नाव के लिए। और 2020 में ये अवार्ड मिला है शरद पगारे को। अगला प्रश्न पूछा गया था कि बंग, किस बंगाली कवित्री को सर्वप्रथम पद्म श्री अवार्ड दिया गया था? तो इसका सही आंसर था आशा पूर्णा देवी को। अगला प्रश्न पूछा गया था कि 2018 में राष्ट्रमंडल खेलों में भारत का कौन सी रैंक थी राष्ट्रमंडल खेलों में? तो भारत की रैंकिंग थी 2000 2018 के राष्ट्रमंडल खेलों में छाछठ। अगला प्रश्न पूछा गया था कि श्रीलंका में कौन सा मंदिर है? अब ये तो ऑप्शन से ही बताया जा सकता था। अगला प्रश्न पूछा था, क्रोध का विलोम क्या है? इसका अगला शब्द भी विलोम से पूछा था। अवनत का विलोम क्या है? दो प्रश्न शुद्ध वर्तनी से पूछे गए थे। परिणाम का विलोम क्या है? सॉरी, परिणाम की शुद्ध वर्तनी लिखनी थी और धराशायी की शुद्ध वर्तनी लिखनी थी। अगला सवाल पूछा गया था कि टेम्पल्टन पुरस्कार किसे दिया गया था? तो इसका सही आंसर था जेन गुडाल। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्रकाश का विलोम क्या होगा? इसका तिमिर होगा। अगला सवाल पूछा गया था, धरती और आकाश के बीच के क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा अधर। अगला सवाल पूछा था कि मिशन शक्ति योजना किस राज्य से संबंधित है? तो मिशन शक्ति उत्तर प्रदेश पुलिस की योजना है। अगला सवाल पूछा गया था, सैला नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो सैला नृत्य है मध्य प्रदेश का। अंतिम सवाल जो अभी तक मिला है, पूछा गया था आईपीएल में मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर यानी सबसे महंगा खिलाड़ी कौन था आईपीएल में? तो इसका सही आंसर है जोफ्रा आर्चर। धन्यवाद।